नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Kumar1wayonline classes में। और आज के इस वीडियो में हम यूपी टीजीटी और पीजीटी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को लेकर आए हैं, जिसमें हमारा विषय है कला। कला में आज हम राकेश गोस्वामी बुक से क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले हैं। ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सो वीडियो को आप लोग तक जरूर देखें। और जिन साथियों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे आने वाले वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज देखते हैं राकेश गोस्वामी बुक की प्रैक्टिस से भाग सेकंड है और प्रैक्टिस सेट हमारा ये दूसरा है। आइए देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर बावन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। प्रसिद्ध चित्रकार राजा रवि वर्मा को निम्न में से किसके द्वारा प्रोत्साहन दिया गया? आपको बताना हैदराबाद के निजाम के द्वारा, बी कह रहा है अंग्रेजी शासक के द्वारा, सी ऑप्शन कह रहा है आपका मैसूर के राजा द्वारा, डी कह रहा है सोलापुर के शासक द्वारा। तो आपको बताना इसका आंसर गेस कीजिए क्या हो जाएगा कि राजा रवि वर्मा को किसने प्रोत्साहन दिया था उनकी चित्रकारी के लिए, किसने संरक्षण प्रदान दिया था, किस राजा ने? तो गेस कीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो थे अंग्रेजी शासकों ने इनको संरक्षण प्रदान दिया था, उनको प्रोत्साहन दिया था राजा रवि वर्मा को। बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा बावन का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तिरपन number question, birth of Venus नामक प्रसिद्ध चित्र किस पाश्चात्य कलाकार का आपको बताना है। ए ऑप्शन का पिकासो, बी का राफेल, सी का लियोनार्डो दा विंची, डी का बोत्तिसेली। तो आपको उसका आंसर गेस करना है, वो बताइए क्या हो जाएगा। तो बर्थ ऑफ वीनस नामक प्रसिद्ध चित्र है बोत्तिसेली का, डी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है, तिरपन का डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौवन नंबर क्वेश्चन, राघव कनेरिया किसके शिष्य हैं आपको बताना। एक रहा एम एफ हुसैन के, बी ऑप्शन डी पी रहा चौधरी के, सी के शंकर चौधरी, डी के आर एन चौधरी के। गैस कीजिए आंसर क्या हो जाएगा। तो राघव कनेरिया शिष्य हैं शंकर चौधरी के, सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा, चौवन का सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पचपन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, मॉडर्न पेंटर्स नाम कृति किस कलाकार की आपको बताना। ए कह रहा वारसी, बी कह रहा विलियम ब्लेक, सी कह रहा कैरेवेजियो और डी ऑप्शन का जॉन रस्किन। तो आपको उसका आंसर गेस करना है और बताइए क्या हो जाएगा। तो पचपन नंबर का सही आंसर जाएगा डी के साथ, जॉन रस्किन की मॉडर्न पेंटर्स नामक कृति है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छप्पन क्या कह रहा है, गेट्स ऑफ हेल का मूर्तिकार कौन है? आपको उसका आंसर गेस करना है। ए ऑप्शन कह रहा विंची है, बी कह रहा राफेल है, सी कह रहा रोदिन है, डी कह रहा स्यूरा है। आपको बताना है इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो गेट्स ऑफ हेल मूर्तिकार के रचनाकार हैं रोदिन, सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है, छप्पन का सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। यहाँ पर सत्तावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प अपोलो एंड डेफेन के शिल्पकार आपको बताना है कौन है। ए कह रहा दोनातेल्लो, बी ऑप्शन कह रहा रोधा, सी ऑप्शन कह रहा बर्निन और डी ऑप्शन का माइकल एंजेलो। तो आपको बताना है जो फेमस मूर्ति शिल्प अपोलो एंड डेफेन है उसके शिल्पकार कौन है, उसको किसने बनाया है। गेस कीजिए आंसर क्या हो जाएगा। तो उसको बनाने वाले हैं बर्निन। सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है, सत्तावन का सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, मृत्यु सैया पर शाहजहां नामक प्रसिद्ध चित्र के चित्रकार कौन? ए का गगनेंद्र नाथ टैगोर, बी का राजा रवि वर्मा, सी ऑप्शन का नंदलाल बसु, डी का ऑप्शन करा ए एन टैगोर। तो गेस कीजिए आंसर क्या हो जाएगा। तो मृत्यु सैया पर शाहजहां नामक प्रसिद्ध चित्र बनाया है ए एन टैगोर ने। डी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है, अट्ठावन का डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरिपुरा अधिवेशन क्या कह रहा है, हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन की सज्जा किस कलाकार ने की? ए कह रहा है D P Roy Chowdhury, B option का सतीश गुजराल, सी ऑप्शन का नंदलाल बसु, डी कह रहा सुरेंद्र नाथ कर। तो उनहत्तर नंबर क्वेश्चन का, सॉरी उनसठ नंबर क्वेश्चन का आपको आंसर बताना क्या हो जाएगा। तो जो इसका सही आंसर आ जाएगा हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन की सज्जा बनाई थी वो थे नंदलाल बसु। सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। साठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, गौतम बुद्ध ने अपने किस स्थान पर निर्माण प्राप्त किया था? एक वाराणसी में, बी करा गया में, सी करा कुशीनगर में, डी करा श्रावस्ती में। तो साठ का सही आंसर बताना है क्या हो जाएगा। तो गौतम बुद्ध ने जो निर्माण प्राप्त किया था वो स्थान था कुशीनगर। सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इकसठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, लोक कला को अपनाने वाले भारतीय चित्रकार एक हसित कुमार हौलदार, बी ऑप्शन का यामिनी या जामिनी राय, सी ऑप्शन का अनुपम सूद, डी ऑप्शन का राम किंकर वैश्य। तो गैस कीजिए आंसर इसका जल्दी से और बताइए आंसर क्या हो जाएगा। तो इकसठ नंबर का सही आंसर जाएगा बी के साथ, यामिनी राय थी लोक कला को अपनाने वाली भारतीय कलाकार या चित्रकार। इकसठ का बी ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बासठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा, कांगड़ा चित्रकला के संरक्षण की चर्चा किस पाश्चात्य यात्री ने की? एक हेनरी लुइस ने, बी करा मार्को पोलो ने, सी करा मूर क्रॉफ्ट ने, डी ऑप्शन का वाल्टर स्कॉट ने। तो आपको बताना कांगड़ा चित्रकला के संरक्षण संरक्षण की चर्चा किस वेस्टर्न यात्री ने की है, आपको बताना है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो बासठ का सही आंसर जाएगा सी के साथ, मूर क्रॉफ्ट ने इसकी चर्चा की है। कांगड़ा चित्रकला के संरक्षण की चर्चा मूर क्रॉफ्ट ने की है। यहाँ पे बासठ का सी ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, तिरसठ नंबर क्वेश्चन, मोला राम किस शैली का कलाकार था? एक मुगल शैली, बी करा राजस्थानी शैली, सी करा किशनगढ़ शैली, डी करा गढ़वाल शैली।
तो उसका गेस कीजिए आंसर क्या हो जाएगा। तो मोला राम किस शैली का कलाकार था? तो ये गढ़वाल शैली के कलाकार थे। तिरसठ का डी ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस कलाकार ने रविंद्रनाथ की कृति गीतांजलि के लिए चित्रण कार्य किया था? ए ऑप्शन का नंदलाल बोस, बी का सरोज मुखर्जी, सी का option A N Tagore, D option Kamal Krishna. तो उसका गेस कीजिए आंसर क्या हो जाएगा। चौंसठ का सही आंसर जाएगा आपका ए के साथ, नंदलाल बोस ने यह चित्रण किया था। ए ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पैंसठ नंबर क्वेश्चन, जोगी मारा की गुफाएं वर्तमान में कहाँ स्थित? एक रहा मध्य प्रदेश, बी करा आंध्र प्रदेश, सी करा छत्तीसगढ़, डी करा बिहार। तो पैंसठ का आंसर गैस करना क्या हो जाएगा। तो जोगी मारा जो केव है, ये गुफाएं हैं, ये छत्तीसगढ़ राज्य में स्थित है। सही ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही है। स्लीफ ऑफ रीजन, छाछठ नंबर क्वेश्चन कह रहा है sleep of reason bricks fourth master नामक एचिंग सीरीज किस कलाकार ने तैयार की? आपको बताना। एक रहा ड्यूरर, बी कहा गोया और सी ऑप्शन पिकासो देना और डी ऑप्शन कह रहा पिकासो। तो आपको उसका गैस कीजिए आंसर क्या हो जाएगा। Sleep of reason bricks fourth master नामक एचिंग सीरीज के कलाकार हैं गोया। बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। छाछठ का बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। सड़सठ नंबर क्वेश्चन, लूसा डेल रोबिया, क्या क्वेश्चन है? लूसा डेला रोबिया किस रूप में प्रसिद्ध? आपको बताना। एक रहा कोरियोग्राफर के रूप में, बी करा मूर्तिकार के रूप में, सी ऑप्शन का फोटोग्राफर के रूप में, डी करा संगीतकार के रूप में। तो लूसा डेला रोबिया ये फेमस है मूर्तिकार के रूप में। बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अड़सठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। चित्र सूत्र के लेखक हैं एक नारायण मुनि, बी करा श्री कुमार, सी ऑप्शन करा कालिदास, डी करा आनंद कुमार स्वामी। तो चित्र सूत्र के लेखक हैं नारायण मुनि। ए ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही, अड़सठ का ए ऑप्शन बिल्कुल सही जाएगा। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं, लिंगराज मंदिर कहाँ स्थित? ए करा कोणार्क, बी करा भुवनेश्वर, सी करा खजुराहो, डी करा तमिलनाडु। तो जो लिंगराज मंदिर है ये उड़ीसा भुवनेश्वर में स्थित है। बी ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। अजंता की किस गुफा में हंस जातक भित्ति चित्रण आपको बताना है। एक रहा गुफा संख्या सत्रह में, बी कह रहा गुफा संख्या सोलह में, सी ऑप्शन कह रहा गुफा संख्या दस में, डी ऑप्शन को गुफा संख्या नौ में। तो आपको बताना है अजंता की किस गुफा संख्या में हंस जातक भित्ति चित्र प्राप्त हुए हैं या देखने को मिलते हैं। तो सत्तर का सही आंसर हो जाएगा ए के साथ गुफा संख्या सत्रह में हंस जातक भित्ति चित्रण दिखाई देता है। यहाँ पर सत्तर का ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। रेप ऑफ यूरोपा नामक प्रसिद्ध चित्र किस कलाकार का है? एक रहा वेलास्के, बी ऑप्शन का टीसियन, सी ऑप्शन का ड्यूरर और डी ऑप्शन का राफेल। तो आपको बताना है रेप ऑफ यूरोपा नामक प्रसिद्ध चित्र किस कलाकार ने बनाया है? तो इसको बनाने वाले हैं टीसियन। बी ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। बहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा। अफ्रीका की जनजातीय कला से निम्न में से कौन सा कलाकार प्रभावित हुआ था? ए ऑप्शन करा माने, बी ऑप्शन करा मोने, सी ऑप्शन का गोगा, डी ऑप्शन का रेवार। तो आपको बताना है अफ्रीका की जनजातीय कला से कौन सा प्रसिद्ध कलाकार प्रभावित हुआ था। तो बहत्तर का आंसर गैस करना है और बताना है आपको इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो बहत्तर का सही आंसर जाएगा सी के साथ, गोगा बहुत प्रभावित हुए थे अफ्रीका की जनजातीय कला को देखकर। सी ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही है। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। ज्योत्सना भट्ट प्रसिद्ध है, आपको बताना है ये किस लिए जानी जाती हैं। ज्योत्सना भट्ट एक है वटिक कला के लिए, बी करा नृत्य कला के लिए, सी करा सिरेमिक्स के लिए, डी ऑप्शन का संगीत के लिए। तो तिहत्तर का आंसर गेस करना है और उसका आंसर बताना है आपको क्या हो जाएगा। तो ज्योत्सना भट्ट प्रसिद्ध है सिरेमिक्स के लिए। सी ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही है, तिहत्तर का सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। रिपूजे किसके निर्माण की प्रक्रिया है? ए करा ढलाई, बी का उभारदार मूर्ति, सी करा एचिंग, डी करा ब्लॉक प्रिंटिंग के लिए। तो रिपूजे ये हैं उभारदार मूर्ति प्रक्रिया के निर्माण के लिए उत्तरदायी होता है रिपूजे। तो बी ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही है। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। लियोनार्डो दा विंची के गुरु थे, आपको बताना एक बेरोसियो, बी ऑप्शन का माइकल एंजेलो, सी ऑप्शन का वेलास्के, डी ऑप्शन का दोनातेल्लो। तो आपको बताना है लियोनार्डो दा विंची के गुरु कौन थे। तो पचहत्तर का सही आंसर गैस करना है क्या हो जाएगा। तो लियोनार्डो दा विंची के गुरु थे बेरोसियो। ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। प्रसिद्ध टेराकोटा मंदिर कहाँ स्थित है? ए कह रहा है विष्णुपुर में, बी कह रहा है भोपाल में, सी कह रहा है झांसी में, डी कह रहा है भुवनेश्वर में। तो आपको बताना फेमस टेराकोटा मंदिर कहाँ पर सिचुएटेड है। तो ये क्षेत्र का सही आंसर जाएगा ए के साथ, विष्णुपुर में यह स्थित है टेराकोटा मंदिर। ए ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही है। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या करा। लाड़ खान मंदिर कहाँ स्थित? ए करा बादामी, बी करा आई होल में, सी ऑप्शन का भोपाल में, डी करा जयपुर में। तो यह मंदिर स्थित है आई होल में। बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा।
हनीवा टेराकोटा का संबंध किस देश से? ए करा जापान, बी करा चीन, सी करा नेपाल, डी करा कोरिया। तो आपको बताना अठहत्तर का सही आंसर क्या हो जाएगा। तो हनीवा टेराकोटा का संबंध है जापान से। ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अठहत्तर का ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शांति निकेतन में मेडियल हिंदू संत नामक प्रसिद्ध म्यूरल का निर्माण किस कलाकार द्वारा किया गया था? ए ऑप्शन का नंदलाल बोस, बी का यामिनी राय, सी ऑप्शन का असित कुमार हालदार, डी का विनोद बिहारी मुखर्जी। तो मेडिएवल हिंदू संत नामक प्रसिद्ध म्यूरल का निर्माण किया था यह करने वाले थे वे थे विनोद बिहारी मुखर्जी। डी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अस्सी क्या कह रहा है, भारतीय सौंदर्य शास्त्र में ध्वनि सिंह सिद्धांत का प्रतिपादक कौन? आपको बताना। एक है अभिनव गुप्त है, बी करा श्री कुमार है, सी ऑप्शन आनंद वर्धन है, डी करा विष्णु गुप्त है। आपको बताना भारतीय सौंदर्य शास्त्र में ध्वनि सिद्धांत का प्रतिपादक कौन है। तो इसका सही आंसर जाएगा सी के साथ आनंद वर्धन है इस सिद्धांत के प्रतिपादक। सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही। इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, आधुनिक यूरोपीय कला में प्रथम चलित मूर्ति शिल्प का सृजन किसने किया? ए ऑप्शन का निप्पे ने, बी ऑप्शन अलेक्जेंडर कॉल्डर ने, सी ऑप्शन का जॉन जिमरमान ने और डी ऑप्शन का रोदिन ने। तो इसका सही आंसर गेस करना है क्या हो जाएगा। तो आधुनिक यूरोपीय कला में प्रथम चलित मूर्ति शिल्प का सृजन करने वाले थे अलेक्जेंडर कॉल्डर। बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है। बयासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, कटरा मथुरा से प्राप्त बैठे हुए बुद्ध की प्रतिमा किस काल की है? आपको बताना है। ये जो मूर्ति है ये किस इरा की है? एक कुषाण काल की है, बी का मौर्य डेस्टिन की है, सी ऑप्शन गुप्त काल की, डी का प्रतिहार काल की है। तो इसका आंसर गेस करना है क्या हो जाएगा। तो जो मथुरा के कटरा से प्राप्त बैठे हुए बुद्ध की प्रतिमा प्राप्त हुई है ये कुषाण काल वंश की है, यानी कि ए ऑप्शन आप यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किसको जमाने के लिए गोंद के घोल का उपयोग किया जाता है? ए करा ऑस्फेट प्लेट, बी करा wooden block, C option rubber या लीनो, डी ऑप्शन प्रिंटिंग ब्लॉक का। तो आपको ऐसा गेस करना है आंसर क्या हो जाएगा। तो प्रिंटिंग ब्लॉक को जमाने के लिए गोंद के घोल का उपयोग किया जाता है। डी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है, प्रिंटिंग ब्लॉक का उपयोग किया जाता है जमाने के लिए गोंद के घोल में। डी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं चौरासी नंबर क्वेश्चन क्या करा, सौर मंदिर कहाँ स्थित है? आपको बता, एक है महाबलीपुरम, बी का एलोरा, सी करा मदुरई, डी ऑप्शन करा महाबलेश्वर।
तो चौरासी का सही आंसर जाएगा ए, महाबलीपुरम में शौरा मंदिर स्थित है। पिचासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, फोटो की कतरन से बना चित्र क्या कहलाता है, यानी अब बताना इसका आंसर क्या हो जाए। एक रहा paper collage, B option montage, C option collage, D करा कॉपिंग। तो इसका सही आंसर गैस करना क्या हो जाएगा, तो फोटो की कतरन से बना चित्र कहलाता है, क्या कहलाता है, कोलाज कहलाता है। सी ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। छियासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, मिशेल अल्फ्रेड हेर्नी के अनुसार प्राथमिक रंगों की संख्या क्या, एक रहा पाँच, बी करा चार, सी करा तीन, डी करा सात। तो इनकी संख्या बताई इन्होंने पाँच संख्या है, प्राथमिक प्राइमरी कलर्स की संख्या इन्होंने पाँच बताई है। ए ऑप्शन का ए छियासी का ए ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्तासी नंबर क्वेश्चन, गीत गोविंद के चित्र किस शैली में बने, एक है कांगड़ा, बी करा दक्षिणी, सी करा गुलेट, डी करा बसोली। तो गीत गोविंद के जो चित्र बने हैं ये बने हुए हैं बसोली शैली में। डी ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा, वह यूरोपीय चित्रकार जो नारी आकृतियों में सदैव लंबी गर्दन का चित्रांकन करता था। एक रहा ए ऑप्शन करा मोदिग्लियानी, बी ऑप्शन का पिकासो, सी ऑप्शन का Max Ernst, C D option का फ्रांस हॉल्स। तो उसका सही आंसर जाएगा ए के साथ। जो यूरोपीय चित्रकार था यानी मोदिग्लियानी एक यूरोपीय चित्रकार था जो नारी की यानी कि जो वुमेन्स यानी औरतों के जो चित्र बनाता था उनकी आकृत आकृतियाँ बनाता था, उनकी हमेशा लंबी गर्दन चित्र में रखता था अपने। तो ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है, मोदिग्लियानी, ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजा रवि वर्मा के चित्र किस शैली पर आधारित है? तो इसके ऑप्शन रहे घनवादी शैली, बी कह रहा लोक शैली, सी कह रहा यथार्थवादी शैली, डी ऑप्शन प्रभाववाद शैली। तो राजा रवि वर्मा के चित्र हैं वो हैं यथार्थवादी शैली में बने हुए चित्र हैं। सी ऑप्शन आपका यहाँ बिल्कुल सही है। नब्बे नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, एम्फोरा पॉटरी कहाँ की? एक रहा मेसोपोटामिया, बी कह रहा चीन, सी कह रहा अर्जेंटीना, डी कह रहा ग्रीस। तो आपको बताना है इसका आंसर क्या हो जाएगा कि एम्फोरा पॉटरी कहाँ की है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा डी के साथ, यह है एम्फोरा पॉटरी ग्रीस की है। डी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, टाइपोग्राफी का आविष्कार किसने किया? एक रहा John Sen Fleder, B option Niepce, C option John Gutenberg, D option John Zimmermann. आपको बताना इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो टाइपोग्राफी का आविष्कार करने वाले हैं वो हैं जॉन गुटेनबर्ग। सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा, इक्यानवे का सी। बानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है, कलाकार या चित्रकार निहाल चंद का संबंध कौन सी शैली से? एक रहा जैन, बी करा अपभ्रंश, सी करा आधुनिक, डी करा राजस्थानी शैली।
तो जो निहाल चंद है इनका संबंध है राजस्थानी शैली से। डी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। तिरानवे नंबर यानी कि अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या करें, भारत भवन के संस्थापक कौन थे? ए ऑप्शन का वाई के शुक्ला, बी ऑप्शन का जे स्वामीनाथन, सी का अशोक वाजपेयी, डी का दिनकर कौशिक। आपको बताना है इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो भारत भवन के संस्थापक हैं अशोक वाजपेयी, सी ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। चौरानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, कॉन्ट्रापोस्टो किस भाषा का शब्द है आपको बताना। एक रहा फ्रेंच, बी का इटालियन, सी का जर्मन, डी ऑप्शन रशियन। तो आपको बताना है कॉन्ट्रापोस्टो किस भाषा का शब्द है। तो कॉन्ट्रापोस्टो ये इटालियन भाषा का शब्द है। बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। चौरानवे का बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। पिचानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, सितनवासल की गुफाएं किस नदी के तट पर अवस्थित हैं? ए करा ब्रह्मपुत्र, बी करा घाघरा, सी करा कावेरी, डी करा कृष्णा। तो ये जो गुफाएं हैं ये कावेरी नदी के तट पर स्थित है। सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा, पिचानवे का सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, रीतिवाद निम्न में से किन दो युगों के बीच अस्तित्व में आया? एक गोथिक और रेनेसा, बी करा रेनेसा और बारोक, सी ऑप्शन बारोक और रोकोको, सी ऑप्शन नवशास्त्रीयतावाद और रोमांसवाद। तो आपको बताना है किन दो इरा के बीच रीतिवाद अस्तित्व में आया था। तो ये आया था रेनेसा और बरोक के बीच में रीतिवाद। बी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही है। सत्तानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, लेटर प्रेस प्रिंटिंग में टाइप किस धातु से निर्मित होता है? एक रहा लेड, बी करा जिंक, सी करा तांबा, डी करा रबर। तो उसका गेस कीजिए आंसर क्या हो जाए। तो लेटर प्रेस प्रिंटिंग में जो टाइप की जाती है वो धातु है लेड। ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, राजा रवि वर्मा जाने जाते हैं किस लिए? आपको बताना है। ए ऑप्शन है पौराणिक चित्रों के लिए, बी ऑप्शन प्राकृतिक दृश्य के लिए, सी करा पशु पक्षी का अंकन के लिए, डी ऑप्शन ऐतिहासिक चित्रों के लिए। तो आपको उसका आंसर गेस करना क्या हो जाएगा। तो राजा रवि, जो राजा रवि वर्मा वो किस लिए फेमस है? तो राजा रवि वर्मा जाने जाते हैं पौराणिक चित्रों के लिए। ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा, डागरे टाइप पद्धति किससे जुड़ी है? आपको बताना। एक है फोटोग्राफी, बी करा टाइप प्रिंटिंग, सी ऑप्शन करा ब्लॉक मेकिंग और डी ऑप्शन करा ग्राफिटी। आपको बताना है डागरे टाइप किस पद्धति से जुड़ी है। तो ये जुड़ा है फोटोग्राफी से। ए ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। हंड्रेड नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्या कह रहा है, चार रंगों की ऑफसेट प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार किस देश में हुआ? ए करा फ्रांस, बी करा इंग्लैंड, सी करा जर्मन, डी करा स्वीडन।
तो इसका जो क्या कह रहा है, चार रंगों की ऑफसेट प्रिंटिंग मशीन का आविष्कार करने वाला देश है वो देश है जर्मनी। सी ऑप्शन आपके यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। और एक सौ एक नंबर क्वेश्चन देखते हैं, आज का लास्ट क्वेश्चन भी यही है। इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया कला पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? करा लंदन, बी करा गोवा, सी करा बम्बई, डी करा कोलकाता। तो आपको बताना इलस्ट्रेटेड वीकली ऑफ इंडिया कला पत्रिका मैगजीन है, ये कहाँ से प्रकाशित होती है? तो इसका प्रकाशन होता है बम्बई से। सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। एक सौ एक का सी ऑप्शन आपको यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा। तो ये थी राकेश गोस्वामी जी की पब्लिकेशन से प्रैक्टिस सेट का दूसरा भाग था ये, जिसके हमने आज हंड्रेड क्वेश्चंस कर लिए हैं। बाकी इसके बचे हुए क्वेश्चंस कल करेंगे। और वीडियो अच्छी लगी हो, क्वेश्चंस अच्छे लगे हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद।